दोस्तों, क्या आपका मोबाइल में जियो Network नहीं आ रहा है? क्या 4G SIM लगाने से टावर नहीं पकड़ रहा है, या फिर कोई एयरटेल सिम लगा देने से 2G network पकड़ रहा है? तो दोस्तों वीडियो में बताऊंगा आज ये वीडियो में Vivo V9 model में भी ऐसे ही प्रॉब्लम आ रहा है, जो कि एयरटेल सिम लगा देने से 2G network पकड़ रहा है, लेकिन 4G SIM लगा देने से कोई भी इसमें 4G network नहीं पकड़ रहा है। तो दोस्तों इसमें क्या प्रॉब्लम आया होगा और कैसे इसको ठीक करेंगे, वीडियो में एंड तक बने रहे। वीडियो में बताऊंगा Vivo V9 model में ऐसे ही प्रॉब्लम आया है जो कि और भी मोबाइल में आ सकता है। और इसका बेसबैंड स्टेटस भी ओके होने के बावजूद, इसका IMEI सब कुछ ओके होने के बावजूद भी इसमें Network ठीक से नहीं आ रहा है। मोबाइल वाटर डैमेज नहीं है दोस्तों, मोबाइल बिल्कुल ही फ्रेश है। और आप देख सकते हैं इसमें जियो सिम और एयरटेल सिम लगाया हुआ हूँ और उसमें देख सकते हैं नो सर्विस दिखा रहा है और इमरजेंसी कॉल ओनली दिखा रहा है। तो देख सकते हैं दोस्तों ये Vivo V9 model में है और आपको दिखाने की पूरी कोशिश करूंगा, इसमें स्टेप बाय स्टेप सब चीज़ समझाने की भी कोशिश करूंगा। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहें। ये वीडियो में बताऊंगा Vivo V9 model में Network इशू जो आ रहा है, नो सर्विस इशू आ रहा है या फिर इमरजेंसी कॉल आ रहा है, या फिर आप बोल सकते हैं इसमें एयरटेल सिम पकड़ रहा है लेकिन 2G पकड़ रहा है, जियो सिम कोई भी लगाने से, कोई भी 4G SIM लगाने से इसमें 4G network नहीं आ रहा है। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहें। ये वीडियो में पूरे डिटेल में समझाऊंगा, दिखाऊंगा और आपको सिखाऊंगा कि कैसे इसको ठीक करेंगे और कम से कम खर्चे में ये मोबाइल को मैं रिपेयर करके दिखाऊंगा, जो कि फेंका हुआ मोबाइल से मैं भी ये सामान खोल के लगा के इसमें चालू करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहें और ये वीडियो को एंड तक जरूर देखें, बिल्कुल ही बीच में स्किप ना करें दोस्तों। इसमें ऐसे ही ट्रिक बताने वाला हूँ, आप देख के आप भी खुद बना सकते हैं। अगर आप मोबाइल दुकान दिए हैं तो ये आपके लिए बिल्कुल ही रामबाण वीडियो बनने वाला है। तो दोस्तों आपके सामने एक बार दो सिम लगा दिया हूँ, जियो सिम और एयरटेल सिम आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों ये एयरटेल का सिम पकड़ रहा है लेकिन ये जी लिख के आ गया है, लेकिन इसमें एच प्लस लिखना चाहिए या फिर 4G लिखना चाहिए। और सिम वन में देख सकते हैं दोस्तों इसमें जियो सिम लगाए हूँ और इसमें सिम का Network नहीं पकड़ रहा है जियो का, और सिम बिल्कुल ही चालू है। और आप देख सकते हैं दोस्तों इसको हम कैसे इसको ठीक करेंगे, सब चीज़ हम सेटिंग करने के बावजूद भी ये प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रहा है। तो दोस्तों इसमें ऑब्वियसली इसमें हार्डवेयर प्रॉब्लम आया है और इसमें हार्डवेयर में क्या प्रॉब्लम आया है ये आगे आपको पूरे डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा और स्टेप बाय स्टेप जो जिस चीज़ भी प्रॉब्लम आया है उसी चीज़ के बारे में पूरा बिल्कुल ही जानकारी देने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों मैंने मोबाइल को अभी खोल देता हूं और आपको आगे दिखाता हूं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें Tech sriyansh चैनल और साथ में बेल बटन को दबाएं लेटेस्ट इलेक्ट्रॉनिक्स और गैजेट्स वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, Tech sriyansh में आप सभी को फिर से स्वागत है। जैसे कि मैंने हेडिंग में बताया था, Vivo का V9 model है और इसमें 2G network आ रहा है लेकिन 4G network नहीं आ रहा है। तो दोस्तों मोबाइल को मैंने खोल दिया हूँ, आप देख सकते हैं, आपको पूरे डिटेल में दिखाऊंगा और समझाऊंगा इसमें क्या प्रॉब्लम आया है। और अभी मैं दिखाता हूँ आपको ये इसका मदरबोर्ड जो आप देख सकते हैं, इसका बोर्ड जो है बहुत ही फ्रेश कंडीशन में है और बिल्कुल ही लिक्विड डैमेज या फिर जर्किंग नहीं हुआ है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं Vivo का V9 model है और इसमें Network इशू आ रहा है जो कि 2G network पकड़ रहा है और 4G network नहीं आ रहा है। तो दोस्तों कोई भी सिम लगा देने से इसमें 4G network नहीं पकड़ पा रहा है। तो दोस्तों इसमें क्या प्रॉब्लम आया हुआ और कैसे इसको ठीक करेंगे, ये वीडियो में एंड तक बने रहें। ये वीडियो मैं पूरे डिटेल में समझाऊंगा, दिखाऊंगा और कैसे ये रिपेयर करूंगा। ये वीडियो को एंड तक जरूर देखें। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से लाइक करें, वीडियो ज़्यादा पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों हमारे इस चैनल में जुड़े रहने के लिए ये चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें, साथ में नोटिफिकेशन को ऑल में सिलेक्ट करें। दोस्तों मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि आपके सामने ही लाइव बनाने की, कोई भी मोबाइल या फिर कोई भी गैजेट्स रिपेयर करने की। दोस्तों मैं सोचता हूं कि कम से कम खर्चे में कैसे हमारा मोबाइल ठीक हो जाना चाहिए। तो दोस्तों इसी टाइप का ये वीडियो है और ये वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि दोस्तों इसमें कम से कम, बिल्कुल ही कम से कम खर्चे में ये मोबाइल को रिपेयर करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों इसमें क्या ट्रिक लगाऊंगा और कैसे इसको ठीक करूंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से लाइक करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों मोबाइल को मैंने पीसीबी होल्डर में लगा दिया हूं और आप देख सकते हैं इसका जो सेफ्टी गार्ड है इसको खोल रहा हूं। तो दोस्तों इसमें हार्डवेयर का इशू आया है, मैं 100% हूं, क्योंकि दोस्तों इसका जो बेसबैंड स्टेटस है ये ओके होने के बावजूद भी ये Network नहीं आ रहा है। तो दोस्तों देख सकते हैं दोस्तों ये इसका जो सेफ्टी कवर लगा हुआ था इसको खोल दिया हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले एक बार क्या करेंगे दोस्तों, जैसे ही सेफ्टी कवर खोला मैंने उसके बाद एक बार ज़रूर से ट्राई करूँगा, क्योंकि दोस्तों मॉइस्चर होने के कारण से कोई कोई मोबाइल में ऐसे ही प्रॉब्लम आ जाता है, लेकिन ये 100% ठीक नहीं होता, लेकिन एक बार ज़रूर से ट्राई कर लेते हैं, क्योंकि दोस्तों कभी कभार हो ही जाता है एक प्रॉब्लम थोड़ा सा हीट डाल देने से। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने मोबाइल को टेस्ट कर लिया हूँ, इसमें Network नहीं आ रहा है। और दोस्तों देख सकते हैं और आपके सामने ही दिखाने की पूरी कोशिश करूंगा। सिम इसमें डाल दिया हूं, दोनों सिम, और आपके सामने दिखाऊंगा। इसमें जो आप देख सकते हैं टाइम के पास में Network का सिग्नल नहीं दिखा रहा है। तो दोस्तों ये मोबाइल जो हम लोग बना रहे हैं ये Vivo का V9 model है और आप देख सकते हैं ये Vivo का 1723 मॉडल है।
तो दोस्तों इसमें Network का इशू आ रहा है, जो 2G network पकड़ रहा है, लेकिन उसके बाद ये 4G network कोई सा भी सिम 4G SIM लगा देने से इसमें Network नहीं आ रहा है। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहें, ये वीडियो में पूरे डिटेल में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ और आपके सामने ही बनाने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले दोस्तों क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को वोल्टेज ट्रेसिंग करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों ये हार्डवेयर का इशू है, हम लोग ट्रेस करके ही फॉल्ट को फाइंडिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके सामने ही मैं मीटर ले आया हूँ और आपके सामने पूरे डिटेल में समझाने की कोशिश करूँगा कहाँ पे कितना वोल्ट आना चाहिए। तो इसका प्रॉब्लम जो है ये Network सेक्शन में है और Network सेक्शन में सब चीज़ हम लोग ट्रेस करेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों डब्ल्यू टी आर का जो सप्लाई है यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है, यहाँ पे 1.8 वोल्ट मिलना चाहिए। दोस्तों देख सकते हैं ये वोल्टेज भी आने के बावजूद भी ये Network नहीं आ रहा है। तो इसको हम लोग सर्चिंग मोड पे रखेंगे पहले, उसके बाद वोल्टेज टेस्ट करेंगे, क्या वोल्टेज आ रहा है, कैसे इसको ठीक करेंगे और क्या इसमें प्रॉब्लम आया होगा। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहें, ये वीडियो मैं समझा रहा हूँ, दिखा रहा हूँ और आपके सामने ही बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो दोस्तों हम लोग कंफर्म हो गए हैं, इसमें डब्ल्यू टी आर आई सी में सप्लाई होने के बावजूद भी ये Network नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इसको फिर से एक बार पी सी बी होल्डर में लगा देता हूँ और इसमें डब्ल्यू टी आर आई सी जो मैंने यूज करूँगा, ये मेरे पास एक जियो मोबाइल पड़ा हुआ था, वहाँ से डब्ल्यू टी आर आई सी को खोल के इसमें एक्सपेरिमेंट करने वाला हूँ। क्या दोस्तों इसमें ये डब्ल्यू टी आर आई सी काम करेगा? क्या ये जियो मोबाइल का डब्ल्यू टी आर आई सी और ये Vivo मोबाइल का सेम है? दोस्तों ये वीडियो को एंड तक बने रहें, ये वीडियो मैं समझाऊंगा, दिखाऊंगा और एक्सपेरिमेंट करके आपके सामने ही रखूंगा। तो दोस्तों आप भी कमेंट करके बता सकते हैं मेरे को, क्या W T R I C Jio mobile और Vivo मोबाइल में सपोर्ट करता है, या फिर आपके पास ऐसे ही प्रॉब्लम आ रहा है तो आप कभी ट्राई किए हैं। कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। ये वीडियो में मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि ये जियो मोबाइल का जो डब्ल्यू टी आर आई सी लगा हुआ है इसको एक बार क्यों ना ट्राई किया जाए। जैसे कि दोस्तों देख रहे हैं पीसीबी होल्डर में मैंने लगा के मोबाइल को अभी ये डब्ल्यू टी आर आई सी को रिमूव कर रहा हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं मैं बिना ही माइक्रोस्कोप और बिना ही आईसी रिवल करते हुए ये आईसी को बैठा दूंगा। तो दोस्तों देख सकते हैं ये अभी आईसी को रिमूव करने वाला हूँ और आपको सामने ही ये मोबाइल को रिपेयर करके दिखाऊंगा। ये Vivo V9 model का Network इशू या फिर Network Problem जो आया है इसमें, इसको ठीक करते हुए आपके सामने लाइव दिखाने की कोशिश करूंगा।
जैसे कि दोस्तों देख रहे हैं ये W T R I C हम लोग वोल्टेज मिल रहा है, लेकिन उसके बावजूद हम लोग को Network नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि इसका आगे भी प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि दोस्तों हमेशा जो W T R I C बहुत सारा कंप्लेन आता है और W T R I C बहुत सारा कंप्लेन होने के बावजूद बहुत सारा प्रॉब्लम भी आ रहा है। उसीलिए दोस्तों मैंने दूसरा आईसी को छेड़खानी नहीं किया। दोस्तों इसका जो आर एफ आई सी है, two G P F I C है, सब चीज़ को मैंने छोड़ दिया, लेकिन W T R I C को हाथ लगाया, क्योंकि दोस्तों W T R I C हम लोग कंफर्म होते हैं कि कोई भी Network प्रॉब्लम आए तो W T R I C को पहले चेक किया जाता है। उसलिए दोस्तों उसी के हिसाब से, उसी के थ्योरी हिसाब से मैंने ये ट्राई कर रहा हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं ये Network आईसी या फिर W T R I C जो लगा हुआ था इसको रिमूव कर दिया हूँ। और इसको रिमूव करने के बाद इसमें जो बॉल लगा हुआ है इसको रिबल करना नहीं पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ये मैं बिल्कुल ही अच्छे से खोला हूँ और इसका जो बॉल है ये बिल्कुल ही अच्छे कंडीशन में है। आपको पूरे डिटेल में दिखाऊंगा और आपको और एक बार क्लोज से दिखाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों ये मदरबोर्ड का साइड में आप देख सकते हैं जियो मोबाइल का मदरबोर्ड पड़ा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से मैं W T R I C को रिमूव करूँगा और ये Vivo V9 model में ट्राई करके देखूंगा। तो दोस्तों ये W T R I C क्या इसमें सपोर्ट करेगा, क्या इसमें W T R I C काम करने से Network प्रॉब्लम सही हो जाएगा? तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहें, ये वीडियो में पूरे समझाऊंगा, दिखाऊंगा और आपके सामने फॉल्ट को फाइंडिंग करके रिपेयरिंग करके दिखाने की कोशिश करूंगा। जैसे कि दोस्तों देख रहे हैं ये W T R I C F double two zero B, ये जो जियो मोबाइल का था ये मैं खोल दिया हूँ। मदरबोर्ड से खोलने के बाद ये W T R I C को मैं ट्यूजर से पकड़ के रखा हूँ और इसका डायरेक्शन पहले चेक करेंगे किस तरफ से बैठना चाहिए और इसको अच्छे से देख के आप भी कोई लगाने की कोशिश करें। तो दोस्तों जैसे ही खुले हैं वैसे ही बैठा देंगे, लेकिन उसके अलावा ये हमारा मोबाइल काम करना चाहिए, नहीं तो दोस्तों डबल मेहनत लगेगा इसमें, क्योंकि दोस्तों ये जियो मोबाइल का W T R I C हम लोग को तो मालूम नहीं है इसमें ख़राब हुआ है कि अच्छा है, लेकिन दोस्तों एक बार ट्राई ज़रूर करेंगे, क्योंकि दोस्तों ये W T R I C जो लगा हुआ था जियो मोबाइल के मदरबोर्ड में, ये मदरबोर्ड काफ़ी दिनों से डेड होके पड़ा हुआ था, लेकिन इसका सी पी यू शॉर्ट है, उसीलिए मैं दोस्तों ये मोबाइल को रिपेयर नहीं कर रहा हूँ और ऐसे ही पक फेंक दिया हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं ये W T R I C खोल दिया हूँ और ये अभी Vivo V9 model में लगाने की कोशिश करूँगा। आप देख सकते हैं दोस्तों इसका जो मदरबोर्ड को मैं पीसीबी होल्डर में सेट कर चुका हूँ। तो दोस्तों इसमें देख सकते हैं इसका जो बॉल भी है बिल्कुल ही अच्छे कंडीशन में है।
Vivo V9 का मदरबोर्ड अभी पीसीबी होल्डर में लगा चुका हूँ और दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँगा, इसका एक बॉल हल्का सा बड़ा हो गया है तो इसको आयरन से थोड़ा सा रिमूव कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि अच्छे से देखेंगे और इसके बाद ही डब्ल्यू टी आर आई सी को इसमें सेट करके लगा देंगे। तो दोस्तों इसका जो बॉल पहले से बना हुआ था वही बॉल है, मैं रिवॉल्व नहीं किया हूँ मोबाइल को और ना ही इसमें सोल्डरिंग को डिसोल्डरिंग किया हूँ। तो दोस्तों जैसे ही खोला हूँ वैसे ही बिल्कुल ही बढ़िया तरीके से इसका जो बॉल है बिल्कुल ही अच्छे कंडीशन में है, उसीलिए दोस्तों इसको रिवॉल्व नहीं किया हूँ और मेरे पास रिवॉल्व करने के लिए स्टेंसिल भी नहीं है। तो दोस्तों आपके सामने ही ये मोबाइल को अभी ठीक करने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, बिल्कुल ही बीच में स्किप ना करें दोस्तों, क्योंकि इसमें ऐसे ही ट्रिक लगाने वाला हूँ अभी जो कि हमारा Network Problem है ये 100% सक्सेस होगा। क्योंकि दोस्तों ये एक्सपेरिमेंट मैं पहले भी बहुत सारे मोबाइल में कर चुका हूँ, लेकिन दोस्तों एक बार ज़रूर ध्यान दें, ये जियो मोबाइल का डब्ल्यू टी आर आई सी जो एम आई का मोबाइल है इसमें बहुत सारा मॉडल में सपोर्ट नहीं करता है। दोस्तों ओप्पो और Vivo मोबाइल में ये 100% ये डब्ल्यू टी आर आई सी जो जियो मोबाइल का रिमूव किया हुआ था ये W T R I C hundred percent काम करता है। तो देख सकते हैं दोस्तों अभी ये मोबाइल मैं अभी इस आईसी को सेट करने वाला हूँ और आप देख सकते हैं दोस्तों इसको अच्छे से लगाएं, बिल्कुल भी हड़बड़ी ना करें दोस्तों, इसमें ज़्यादा हीट ना डालें और ज़्यादा प्रेशर ना डालें। तो दोस्तों आराम से काम करें, ये मोबाइल दुकान वालों के लिए बिल्कुल ही अच्छा वीडियो बनने वाला है और आपको पूरे डिटेल में समझाने की भी पूरी कोशिश कर रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो ज़रूर से लाइक करें, क्योंकि दोस्तों ये एक वीडियो बनाने में बहुत सारा मेहनत लगता है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो ज़रूर से लाइक करें, अगर वीडियो पसंद नहीं आ रहा है तो डिसलाइक ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों हम मेरे को भी पता होना चाहिए कि मेरा जो वीडियो है ये आपको अच्छे से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ या फिर ऐसे ही फेक में बना रहा हूँ। तो दोस्तों उसके लिए ज़रूरी है लाइक और डिसलाइक का रिपोर्ट देखना। तो दोस्तों लाइक करने में कोई भी पैसा नहीं लगता और डिसलाइक करने से भी कोई पैसा नहीं कटता। तो दोस्तों उसी लिए दोस्तों मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, वीडियो पसंद आ रहा है तो ज़रूर से लाइक करें। और आपके सामने ही देख सकते हैं दोस्तों ये डब्ल्यू टी आर आई सी को सेट कर रहा हूँ। मैं बिल्कुल ही अच्छे से कोशिश करूँगा कि आपको और अच्छे से अच्छे क्लोज से दिखाने की और आपको पूरे डिटेल में समझाने की। तो दोस्तों ये देख सकते हैं Vivo V9 model का जो Network इशू था ये अभी डब्ल्यू टी आर आई सी को रिमूव करके रिप्लेस कर दिए हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं इसमें पेस्ट डाल दिया हूँ।
तो दोस्तों ये देख सकते हैं जो जियो मोबाइल का मदरबोर्ड ख़राब वाला मदरबोर्ड मेरे पास पड़ा हुआ था, वहाँ से डब्ल्यू टी आर आई सी को रिमूव करके यहाँ पे रिप्लेस कर चुका हूँ। क्या दोस्तों इसमें जो Network Problem था इसमें सही होगा? क्या दोस्तों अगर हमारे पास अगर ख़राब मोबाइल या फिर ख़राब मदरबोर्ड है, वहाँ से खोल के हम लोग काम कर सकते हैं? ये वीडियो में पूरे डिटेल में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों। क्या हमारे पास अगर कोई भी पुराना चीज़ है, कोई भी पुराना मॉडल है, अगर सेम चीज़ सेम आईसी लग रहा है, उसका पिन कनेक्शन पिन मैच कर रहा है, अगर हम ये लगा सकते हैं, हमारा काम चल जाता है, तो दोस्तों ये हमारे लिए बहुत ही बड़ा बोनस पॉइंट होने वाला है। दोस्तों ये डब्ल्यू टी आर आई सी लगाने के बाद एक बार ज़रूर से क्लीन करें, और मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि अच्छे से अच्छे काम करने की और अच्छे से फिनिशिंग से काम करने की, क्योंकि दोस्तों अगले के पास अगर जाएगा मोबाइल तो उसको नहीं मालूम पड़ना चाहिए कि कौन सा सेक्शन में काम हुआ था पहले। तो दोस्तों ये देख सकते हैं बिल्कुल ही फिनिशिंग के साथ में काम हुआ है, और उसके जो सेफ्टी कवर था इसको भी लगा देंगे और बैठा देंगे, उसके बाद पहले ट्राई कर लेते हैं। तो दोस्तों ये Vivo V9 का Network इशू जो था, जो 2G SIM पकड़ रहा था लेकिन इसमें 4G SIM का प्रॉब्लम आ रहा था। तो दोस्तों ये पीसीबी या फिर मदरबोर्ड को मैं ये Vivo V9 का बॉडी में सेट कर रहा हूँ और आगे दिखाऊंगा कि इसका जो प्रॉब्लम था ये सही हुआ या फिर नहीं हुआ। तो दोस्तों देख सकते हैं ये मोबाइल को मैंने सेट कर चुका हूँ अभी, और इसमें दो सिम लगा के एक बार ज़रूर से ट्राई करके आपके सामने दिखाने की कोशिश करूँगा। दोस्तों ये जो डब्ल्यू टी आर आई सी लगा हूँ ये जियो मोबाइल का है, क्या इसमें सपोर्ट करेगा? क्या दोस्तों ये फोर जी Network को पकड़ पाएगा? और इसमें Network का इशू जो था इसमें सॉल्व होगा कि नहीं होगा? ये वीडियो में एंड तक जरूर देखें दोस्तों। ये वीडियो में पूरे डिटेल में आपको समझा रहा हूँ और बता रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों एक्सपेरिमेंट करने में कोई भी पैसा नहीं लगता, लेकिन एक्सपेरिमेंट करें ध्यान से करें। मोबाइल डेड नहीं होना चाहिए, कस्टमर जिस कंडीशन में दिया है उसी कंडीशन में देना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर मोबाइल डेड हो जाता है या फिर और कोई प्रॉब्लम आ जाता है तो कस्टमर इसमें भड़क सकता है। तो दोस्तों इसलिए हमेशा कोशिश करें कि अच्छे से अच्छे काम करने की, और जिस चीज़ जिस सेक्शन में प्रॉब्लम आया है उसी चीज़ या फिर उसी सेक्शन में अच्छे से देखें, अच्छे से प्रैक्टिकल करें, उसके बाद ही काम करने की कोशिश करें। तो दोस्तों ये देख सकते हैं दोस्तों ये मोबाइल को मैंने चालू कर दिया हूँ और आपके सामने सिम लगा चुका हूँ पहले से, और आप देख सकते हैं इसमें Network आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो ज़रूर से लाइक करें, वीडियो ज़्यादा पसंद आ रहा है तो दूसरों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल में जुड़ने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों ये देख सकते हैं ये 4G network लिख रहा है और 4G SIM पकड़ लिया है। तो दोस्तों ये हमारा जो प्रॉब्लम था ये सॉल्व हो चुका है। दोस्तों इसको पूरा अच्छे से फिटिंग कर दूंगा, और क्योंकि दोस्तों इसका जो बैक कवर है, बैक पैनल है, वहाँ पे भी Network का एंटीना लगा हुआ है और उसी को अगर फिटिंग नहीं करेंगे तो थोड़ा सा दिक्कत आ सकता है। तो दोस्तों पीछे वाला बैक कवर लगा देता हूँ। फिर आप
तो दोस्तों यहाँ पे मैं मोबाइल को कर देता हूँ फिटिंग और उसके बाद आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों ये देख सकते हैं Vivo का V9 model में कर दिया हूँ कम्प्लीटली फिटिंग और इसका जो Network Problem था ये सही हुआ या फिर नहीं हुआ। सिम तो लगा दिया हूँ, मोबाइल को चालू कर दिया हूँ और आपके सामने ही मोबाइल को ऑन करके छोड़ दिया हूँ। तो दोस्तों ये देख सकते हैं मोबाइल होने वाला है चालू, लेकिन हमारा ये प्रॉब्लम जो था ये सही हुआ या फिर नहीं हुआ। ये वीडियो पे बने रहें दोस्तों, इसमें मैं पूरे डिटेल में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ vivo V9 model में Network Problem को बनाने की और आपके सामने ही रिपेयर करके दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो ज़रूर से लाइक करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों ये Network का सिग्नल हो गया है खाली और देख सकते हैं ये दोनों ही 4G SIM पकड़ लिया है। तो दोस्तों ये vivo V9 model में जो Network का प्रॉब्लम था ये सही हो गया है। तो देख सकते हैं दोस्तों ये जियो मोबाइल का जो पुराना वाला मदरबोर्ड पड़ा हुआ था वहाँ से भी हम लोग काम कर सकते हैं, लेकिन इसमें हमेशा ध्यान रखें कि चालू मोबाइल से या फिर चालू मदरबोर्ड से खोलने की कोशिश ना करें। कस्टमर जिस कंडीशन में दिया है उसी कंडीशन में लौटाने की कोशिश करें। दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।